वेल्कम बैक टो मैं चैनल आज मैं इस वीडियो में नेक बिजाइन गुनाऊंगी इसके लिए मैंने पेस्टिंग दुक्रम ली है उसकी चोड़ाई है साधे नोही और लंबाई है 10 इंच इसे फोल्ड करके हम नेक ड्रॉ करेंगे नेक विट्थ है 3 इंच और नेक डेप्थ है 4 इंच इसे हम नाइंज ड्रॉ करेंगे और 3.5 इंच एक्स्ट्रा स्लिट्ट मार्क करेंगे इस लिट्थ हम हाफ इंच चोड़ी रखेंगे और डबल पे हम 2 पॉइंट मार्क करेंगे नेक को राउंड शेप देंगे और स्केल की हेल्प से स्लिट्ट ट्रॉ करेंगे फिर हम इसे कट करेंगे इन नेक करने के बाद हम बाहरवली साइड 1.5 इंच बॉडर ड्रॉ करेंगे और इसे बाहरवली साइड से कट करेंगे नेक कट हो गया है अब हम फैब्रिक लेंगे जो के स्ट्रेट लाइन्स वाला है इसे हमने डियागनियली कट कर लिया है अब हम इसकी क्रोज साइड को पकड़ेंगे और इस लाइन्स को मैच करके हम इसके उपर सिलाई लगाएंगे ऐसे सिलाई लगाने के बाद जो हमें लाइन्स है वो वी शेप में शो होगी अब इसके उबर हम neck paste करेंगे बिल्कुल middle में रखकर सिलाई के middle में रखकर हमने neck paste कर लिया है अब इसकी corners पर cut लगाएंगे और जो extra fabric रखक है उसे fold करेंगे उसके उपर रफ सिलाई लगाएंगे अब इसे fold करेंगे middle से press करेंगे और extra fabric cut करके middle में cut लगाएंगे अब हमने कुर्ती का front part लिया है इसके wrong side पर हम neck को रखेंगे और middle में rough stitch करेंगे middle stitch के बाद हम neck की shape के according बिल्कुल साथ साथ सिलाई लगाएंगे इस like complete करने के बाद हम इसे cut करेंगे जो internal side extra fabric है और slit में भी बहुत ध्यान से cut लगाएंगे इसके corners पर ही छोटे छोटे cut लगाएंगे और round shape में भी छोटे छोटे कट लगाएंगे अब हम इसे कुट्टी के सीधी तरफ पलट देंगे और सुई की help से neck की corners को अच्छे से बाहर निकालेंगे और किनारे के साथ साथ सिलाई लगाएंगे इस सिलाई हम बहुत ही ध्यान से लगाएंगे ताजो जो कुट्टी का fabric है वो ऊपर वाली side ना आए यामनिंग्रेन लेंगे इसलिए है जो कि कुट्टी के दामन की embroidery के साथ मैचिंग है इस लेस को neck की बाहर वाली side अटैच करूंगी लेस को हाफ बाहर शो करते हुए ऐसे लेस को neck की बाहर वाली side लगाएंगे ओप बाहर शो की बाहर शो का का की बाहर वाली झाल झाल कि लएस लग गई है अब हम रब्रक डोरी लेंगे जो की अमने मैचिंग इनक इसे का से की। कि यह फैब्रिक डोरी को स्लिट के स्टार्टिंग पॉइंट पर टैज करने के बाद हम इसे इसके स्टार्टिंग पॉइंट पे फैब्रिक लटकन लगाएंगे जसके लिए हमने यह स्केर पीसे लिया हैं त्री बाई त्री इंच के इसे डाइगनओरी डबल करेंगे और मिडल में इन फैब्रिक डोरे रखेंगे और फिर से डबल करेंगे और उपर डबल स्लाई लगाएंगे अब इसे पलट देंगे और round shape देते हुए इसे cut करेंगे ऐसे हम ये लटकन दोनों तरफ लगाएंगे ये दोनों तरफ लटकन लग गए हैं और neck की ओपर जो rock stitch है उसे remove करेंगे ये neck बनके ready हो गया है जो कि बनाने में बहुत ही simple है और बहुत ही सुन्दर लग रहा है अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी तो इसे like करें और अपने friends के साथ share करेंगे and please subscribe my channel for more beautiful tutorials thanks for watching yourself झार mee cách कहाँ झार परभ क्यद सकते हैं झाल झाल